ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय दोस्तो आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आपके प्यार और सपोर्ट के लिए आपका दिल से धन्यवाद दोस्तो आज इस व्यूडियो में बात करने वाले हैं कि दिपा हैं उन उपाय को आपको कैसे करना है और क्या-क्या साउधानिया बरतना है इन सब चीजों को आज इस व्यूडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों लेकिन उससे पहले एक छोटा से निवेदन में आपसे करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइ कि हारदी खारदी शुपकामना मेरी दुआ है कि आपके घर में हमेशा सुख सम्रद्धी वैभाव का बास हो सबसे पहला उपाय आपको करना है कि बाजार जाएं बाजार से खड़ा नमक लेकर आए ज़रूरी निया आज बहुत भीड़ होगी दिपावली का दिन है आप य किसी भी घर के कोने में जो भी घर का कोना जहां पर आप जहां पर इस तरह से बांदे कि किसी का हाथ ना जाए दोस्तों कोने में जहां पर हमारा यूज ना हो वहां पर रख दें साल में फिर 360 दिन बाद ऐसे ही रिन्यू हमें करना है तो सबसे पहले उपाय इस उपाय को कर तो जरूर है यह कल ले आए इन 11 दिनों के भीतर भीतर अब कभी भी एक चांदी का सिक्का जरूर आए अपनी बरकत में अपनी तिजोरी में पूजा पाट करके रख ले इससे आपको बहुत हद तक फाइदा होगा दोस्तों तीसरा उपाय है कि आज से लेकर तो 11 दिन तक जरूर courtyard कहम वाचन करें तो इससे भी आपको बहुत हद तक मनहशान्थी मिलेगी आत्मशान्थी मनहशान्थी और एक घर में शान्ती का माहोल रहे घर में सुक का माहोल रहे MOR डी का माहोल स्थीर रहे इससमीरी चीजी आपको इससे प्राप्त होगी, दोस्तों चोथा उपाए आपको वरना है कि इन 11 दिनों तक आज से लिके तो 11 दिनों तक अपने गुरु मन्तर का जब जब करना है अगर कोई गुरु मंतर नहीं है आपके पास तो आप महामरत्युन जय मंतर ओम नमशिवाय मंतर का जब करें इससे भी आपको बहुत फाइदा होगा क्योंकि यह जो ग्यारा दिन है जो टाइम है यह सबसे जादा लाबकारी हैं मंतरोजब के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए तो अगर यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करना कुण्डिक आनलिसेस खराऊना तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं मिलते अगले वीडियो में ओम नमस्षिवाए